आज जो यूनियन बजट पेश किया गया मान्यें बित्यमंत्री साइबा के दुआरा पुड़े दुख से कहना पड़ रहा है कि उसमें पंजाब का कोई नामों निशानी नहीं है इससे पहले 26 जनवरी की जाकी पंजाब की गयव थी रिपाब्लिक डेश से पंजाब गयव था अब देश के बजट से पंजाब गयव है यह समझ नहीं आती कौन सा बदला ले रहे हैं यह पंजाबियों से हमने क्योंकि बार्डर स्टेट है हमने हजार करोड रुपे की मांग की थी कि B.S.F. उनको अपगरेड करने के लिए क्योंकि ड्रोन बगएरा बहुत आते हैं एंटी ड्रोन सिस्टम लाउंच करने के लिए उसका नाम भी नहीं लिया गया हमने प्री बजट जो डिमांड्स मांगते हैं राजियों से हमने उसमें मैंशन किया था कि बंदे भारत श्री अमरसाज साब से और बठिंडा से जो हैं दिल्ली के लिए उसका नाम भी नहीं लिया गया जब मैं बतार मेंबर पार्लिमेंट वहां लोग सब में था तो मैंने एक आइडिया दिया था जो कि रेलवे मंत्री साब ने असेप्ट भी किया था कि रिलीजिस टूरिजम के लिए बहुत एक पांचों तख्तों को जोडने वाली एक ट्रेन चले जो अभी तो जो श्री अमरसाज से नदेड साब जाती है उसकी दो-दो महिने की बुकिंग है अगर आप श्री कालतक साब से तक श्री केशगर साब तक अगला पढ़ाओ जो है तक श्री पढ़ना साब तक उससे अगला पढ़ाओ तक श्री हजूर साब नदेड उससे अगला पढ़ाओ जो है वो तलवंडी साबु का हो और बापस फिर कालतक साब। तो ये ऐसी ट्रेन जिसमें लाखों जो एनाराइज भी हैं वो भी पांचों तक तो के दर्शन करना चाहते हैं लेकिन उनको बहुत दिक्कत होती है कोई नामों निशान नहीं है उसका और कोई MSP नई फसल पर कोई MSP नहीं दी गही है हमने कहाता कि 15 πे पारेकड जो पराली जलाने की समस्या है उसमें द्राइस पर कोई उसमें डिटेल नहीं है और सबसे बड़ी बात है कि इस डूर्ट ट्राइब्स के लिए काफी सहूलतें दी गई अच्छी बात है लेकिन श्डूर कास्ट के लिए कोई ऐसी स्कीम नहीं है कि जो श्डूर कास्ट है एसी हैं बीसी हैं जो पप पिशड़े बर्ग से हैं उनको ऊपर उठाने के लिए उनको उनका जीवन स्तर ऊपर उठाने के लिए कोई पैकेज हो तो सिर्फ कागज में लिप्टा हुआ एक लिखती एक सिक्रिप्ट थी इससे पहले भी बजट में कहा गया था आने वाले 24 में हम किसानों की आई दुगनी कर देंगे कहां दुगनी की है आई हूंकी MSP के नाम से तो ये सरकार मेरे खैल में सेंकर सरकार जो है चीड़ती है तो किसानों से एक किसम का बदला लिया गया है क्योंकि उन्होंने अंदोलन किया था इतना बड़ा अंदोलन किया था तो कि प्रिशानों के बारे में कुछ नहीं बोला गया, कोई MSP नहीं दी गी, और पंजाब एक बॉर्डर स्टेट है, हमें बहुत चैलेंजेज हैं, हमारी पुलिस को अपकरेड करने के लिए, हमारे बॉर्डर को अपकरेड करने के लिए, हमने एक स्याशन दिया था कि जो तार के पार, तीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन- उनकी फ्रिस्किंग में तलाशी लेने में जाता है अब यह सफ खुद जाती है खेती करवाने के लिए तो के 200 मीटर तक तार ले जाएं तो बहुत सी जमीन जो है वो तार से इधर आ जाएगी बहुत किसानों को फैदा हो जाएगा उसका कोई मेंचन नहीं किया गया तो मुझ पहुत की तो लगता है यह कोई बदला ले रहे हैं पंजाब से लेकिन पंजाब जो है वो एक ऐसी स्टेट है जिसने 90% कुरुबानियां देश को उजाद करवाने में और अभी भी देश की उजादी को कैम रखने में जा हम कुरुबानिया दे रहे हैं तो ऐसा पंजाब के साथ अन्याय जो है वो अच्छा नहीं है और हम जब डिमांड फॉर ग्रांट बजट पर डिवेट चलेगी तो हमारे जो साथी सांसद हैं राजसवा में हम ये बातें मान्य वित्मंतर जी को याद कराएंगे कि पंजाब को आप देश का हिस्सा मानों पंजाब को देश में से मनफी नहीं कर सकते क्योंकि पंजाबी हैं जो पूरे देश को खाना भी खिलाते हैं पंजाबी हैं जिन्होंने हरा इंकलाव लाके देश को अनाज के मामले में जो आटम ने पर बनाया था तो अब उनको ऐसे छोड़ना लावार छोड़ना अच्छी बात नहीं